Hello dear students, class 10 geography का फर्स्ट चैप्टर है resources and development, और जो हमारी चैप्टर Explanation Series है जिसमें हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देते हैं, उसका पहला पार्ट है। और अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए तो आप हमारी नोट सीरीज़ Videos देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप तो राइट हैंड साइड कॉर्नर में आपको जो आई बटन मिलता है उसको क्लिक करेंगे तो भी आपको Videos मिल जाएंगे। So let's start the text matter given in the book. Resources. और बहुत ही ईजिली अगर हम इसे समझना चाहें तो समझ सकते हैं कि कुछ भी हमारे काम का है तो रिसोर्स है हमारे लिए। Whatever is useful to us is resource. लेकिन वो नेचुरल भी हो सकता है, मैन मेड भी हो सकता है। लेकिन अगर वो ह्यूमन मेड है, मैन मेड है, मानव के द्वारा बनाया गया है, तो भी वो कहीं ना कहीं उसका सोर्स नेचर ही रहा होगा। मतलब नेचुरल सोर्सेज से ही हम रिसोर्स क्रिएट करते हैं। अब हवा है, पानी है, लैंड है जिस पर हम चलते हैं, खेती करते हैं, सब रिसोर्स है हमारे काम के हैं। लेकिन जो कुछ भी हमें नेचर देती है, what ever nature gives us, उसको रिसोर्स बनाने के लिए, अपने काम के लायक बनाने के लिए हमें यानी ह्यूमंस को इंटरेक्ट करना पड़ता है और वो उसके तरीके डेवलप करता है कि कैसे हम उसको यूज़ कर सकते हैं अपने काम के लिए। मीन्स टेक्नोलॉजी डेवलप करता है और उस टेक्नोलॉजी को वो अपग्रेड करते करते resources को डेवलप करता है और उन resources के डेवलपमेंट के लिए वो तरह तरह के इंस्टीट्यूशंस इस्टेब्लिश करता है। और तभी तो आज देखिए रेलवेज़ है, लोहे का इस्तेमाल होता है, पानी के जहाज़ हैं, लकड़ी का इस्तेमाल होता है, प्लास्टिक इंडस्ट्री है, सब कहीं ना कहीं ह्यूमन टेक्नोलॉजी का ही परिणाम है। ये मैंने एक एग्जांपल दिया जो हमारे पास नेचर में कुछ भी हम कैसे उसको उपयोगी बनाते हैं। So let's enter the text matter given in the book, क्योंकि जो कुछ भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके बोर्ड में वो सब के सब are based on the text matter given in the book. आप बुक को ज़रूर पढ़िए, ज़रूर पढ़िए, ज़रूर पढ़िए। आप कभी भी इसको अवॉइड मत करिए। अगर आप सिर्फ टेंथ एग्ज़ाम पास करने के अलावा अगर आपका कोई और गोल है, कोई लक्ष्य है, कैरियर है आपके दिमाग में, रोड मैप है, कोई विज़न है आपका, तो please don't avoid NCERT Books. और इसीलिए हमने ये Explanation Series निकाली है। Can you identify and name the various items used in making life comfortable in our villages and towns? हम जहाँ भी रहते हो, चाहे विलेज हो चाहे टाउन हो, हमारे जीवन को आरामदायक बनाने के लिए जो भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं, क्या हम उन्हें आइडेंटिफाई करते हैं, उनके नाम को जानते हैं? और हाँ, तो list the items and name the materials used in the making. तो उनके नाम लिखिए और उनको बनाने में कौन-कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल हुआ है वो लिखिए। और जैसे फ्रिज है, कार है, बाइक से हम यूज़ करते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है आयरन का यूज़ होता है। तो इस तरह से आप लिस्ट बना सकते हैं। Everything available in our environment which can be use to satisfy our needs. Means एक छोटी सी डेफिनेशन अगर हम लेना चाहें तो ये ले सकते हैं कि हमारे पर्यावरण में, मतलब हमारे आसपास जो भी चीज़ें हैं वो अगर हमारी नीड्स को सेटिस्फाई कर सकती हैं, यानी हमारी ज़रूरत की हैं, हमारे रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकती हैं, हमारी ज़रूरत को सेटिस्फाई कर सकती हैं, वो रिसोर्स हो सकती हैं, वो रिसोर्स हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ कंडीशंस हैं, प्रोवाइडेड that, बशर्ते कि इट इज़ टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल। तीन कंडीशंस हैं, मैं फिर से बोल दे रहा हूँ कि अगर आपको नोट्स चाहिए चैप्टर के तो आप हमारी नोट सीरीज़ के Videos देखिए या साइट को विजिट करिए, वहाँ आपको नोट्स मिल जाएंगे, या वीडियो डिस्क्रिप्शन को आप देखिए। तो पर्यावरण में हर वो चीज़ जो हमारी वांट्स को सेटिस्फाई कर सकती है वो रिसोर्स है। लेकिन तीन कंडीशंस कौन-कौन सी हैं कि टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल, मतलब हमारे पास तकनीक हो, टेक्नोलॉजी हो कि हम उस रिसोर्स को एक्सेस कर सकें, उसको यूज़ कर सकें। इकोनॉमिकली फिजिबल, देखिए फिजिबल का मतलब होता है संभव, तो इकोनॉमिकली फिजिबल का मतलब ये हो गया कि अगर हम उस रिसोर्स को अपने लिए तैयार करते हैं तो उसमें जो कॉस्ट लगेगी उससे जो हमें बेनिफिट मिलेगा वो उस कॉस्ट से ज़्यादा है या कम है, मतलब प्रॉफिटेबल होना चाहिए अगर हम उस रिसोर्स को डेवलप करते हैं तो। एंड कल्चरली एक्सेप्टेबल, और चूँकि मानव समाज में रहता है, सोसाइटी के कोई रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, रिलीजियस बैकग्राउंड होते हैं, मॉरल बेसिस होते हैं, तो सांस्कृतिक रूप से मतलब हमारी सोसाइटी इसको एक्सेप्ट भी करे तो पता चला आपके पास टेक्नोलॉजी है और आपके पास पैसा भी है, फ़ायदेमंद चीज़ है, लेकिन सोसाइटी कहती नहीं नहीं ये ठीक नहीं है, इट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। अब जैसे उदाहरण के लिए अगर हम लें कि लोग एनिमल्स का मीट खाते हैं, अब देखा जाए तो इसका कोई मॉरल बैकग्राउंड नहीं है, लेकिन लोग यूज़ करते हैं। लेकिन मॉरल टीचिंग में कहा जाता है कि नहीं, हमें कभी भी किसी जानवर का मांस नहीं खाना चाहिए, उनमें जान होती है, वो भी ईश्वर के बनाए गए हैं। और बहुत से लोग हैं जो नहीं खाते हैं, वेजिटेरियन हैं, नॉन वेजिटेरियन नहीं है। और अगर हम रिलीजियस फैक्टर देखें, जैसे काव है, अब cow is worshipped in Hindu culture, तो हम अगर यूपी का उदाहरण लें तो वहाँ पे बैन लगा हुआ है काउ स्लॉटर पे। दूसरा एग्जाम्पल अगर हम न्यूक्लियर वेपन्स का लें तो न्यूक्लियर वेपन्स एक प्रकार से देखा जाए तो सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती, कोई नहीं कहता कि हाँ आप परमाणु हथियार बनाइए, क्योंकि ये मानव संहार के लिए है, लेकिन है तो रिसोर्स। इसी तरह से पॉलीबैग्स तैयार किए जाते हैं, अब ये भी यूज़फुल है, आसान रहता है चीज़ों को लाना ले जाना, लेकिन फिर भी अब तो इसके खिलाफ मुहिम छिड़ी हुई है, इन्वायरमेंटल इशू है ये, तो ये भी अब अनएक्सेप्टेबल होता चला जा रहा है। आपने क्लोनिंग के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन ये माना गया कि एक प्रकार से नेचुरल सिस्टम, जो नेचर का सिस्टम है, उसके साथ ये खिलवाड़ होगा एक प्रकार से, तो उस पर बैन लगाया गया। तो इस तरह से हमारे पास टेक्नोलॉजीज़ हैं, पैसा भी है, इकोनॉमिकली फिजिबल भी हो सकता है, लेकिन कल्चरली एक्सेप्टेबल नहीं हो सकता। तो रिसोर्स के लिए तीन कंडीशन ये बुक में मेंशन्ड है। एक डायग्राम दिया गया है, इस डायग्राम को समझने की कोशिश करते हैं। ह्यूमन बीइंग सेंटर में है, इन द मिडिल, और मनुष्य के आसपास उसका पर्यावरण होता है, यानी जिसे हम कह सकते हैं कि नेचर, तो वो नेचर से इंटरेक्ट करता है, दैट इज़ फिजिकल इन्वायरमेंट से उसका इंटरेक्शन होता है। वो नेचर में मौजूद चीज़ों को यूज़ करता है, उनके बीच में रहता है, उनसे उसे फ़ायदा भी होता है, नुकसान भी होता है। मान लीजिए अगर भूकंप आ गया, बाढ़ आ गई, तो नुकसान नहीं होता, जबकि उसी जल को यूज़ करता है, नदी के जल को। टेक्नोलॉजी, अब जो कुछ भी उसे पर्यावरण में मिलता है, नेचर में मिलता है, वो अपनी टेक्निक को लगाकर उसे यूजेबल बनाता है, उसे अपने काम का बनाता है। और जब वो टेक्नोलॉजी को डेवलप करता है तो उसके लिए डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस की आवश्यकता पड़ती है। जैसे उदाहरण के लिए कि ज़मीन के अंदर से ऑयल एक्सट्रैक्ट होता है, इसके एक्सट्रैक्शन की टेक्निक हमारे पास है और इकोनॉमिक फिजिबल भी है क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है और मार्केट में इसे बेचने पर पैसा मिलता है, प्रॉफिट है और अरब कंट्रीज़ फल फूल रही हैं इसी के आधार पे। लेकिन अब इस ऑयल एक्सट्रैक्शन को आगे डेवलप करने के लिए मल्टीपर्पज़ यूज़ के लिए हम रिफाइनरीज का प्रयोग करते हैं। अब वो रिफाइनरीज जो हैं वो इंस्टीट्यूशन के अंतर्गत आ जाएंगी। तो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स, सर्विसेज और प्रोसेसेस जो डिफरेंट होते हैं रिसोर्स को डेवलप करने के, वो सब आपके इंस्टीट्यूशनल एलिमेंट्स होंगे रिसोर्स डेवलपमेंट के। The process of transformation of things, अब हम किसी चीज़ को रिसोर्स बनाना चाहेंगे तो उसको ट्रांसफॉर्म करेंगे, उसका रूप बदलेगा। जिस रूप में हमें चीज़ें मिलती हैं नेचर में, उसी रूप में तो उसको यूज़ करते नहीं हैं। उदाहरण के लिए आयरन ओर को ले लेते हैं हम लोग। अब आयरन ओर जो हमें मिलता है हम उसी रूप में थोड़ी यूज़ करते हैं। टेक्नोलॉजिकली हम उसे एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज़ से वो प्रोसेस होता है, फिर वो हमारे तक पहुंचता है और फिर हम उससे डिफरेंट चीज़ें बनाते हैं। तो the process of transformation of things available in our environment, तो हमारे पर्यावरण में जो भी चीज़ें हैं, तो जो प्रक्रिया हम अपनाते हैं उसको ट्रांसफॉर्म करने की, उसमें क्या शामिल है? इन्वॉल्व्स एन इंटरेक्टिव रिलेशनशिप, उसमें एक इंटरेक्टिव रिलेशनशिप है, यानी आपस में एक बिहेवियरल interaction है, किसके किसके बीच में? नेचर, टेक्नोलॉजी एंड इंस्टीट्यूशंस, जो मैंने भी आपको बताया। Human beings interact with nature, जो ह्यूमन बींग्स हैं, मनुष्य हैं, वो नेचर से इंटरेक्ट करता है, उससे उसका कोई लेना देना होता है थ्रू टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी के माध्यम से वो ऐसा करता है। एंड क्रिएट इंस्टीट्यूशंस, और फिर वो इंस्टीट्यूशंस को स्टैब्लिश करता है to accelerate their economic development, जिससे कि मनुष्य अपना आर्थिक विकास कर सके, कोई कंट्री अपना आर्थिक विकास कर सके। इसलिए देखिए जो एडवांस्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ पर आपको ग्रेट इंस्टीट्यूशंस मिलेंगे, चाहे वो मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज़ हों, चाहे वो ऑयल रिफाइनरीज हों, चाहे केमिकल इंडस्ट्रीज़ हों, और इसलिए वो इकोनॉमिकली हमसे एडवांस्ड भी हैं। और आजकल तो इंटरनेट और कंप्यूटर का ज़माना है, और इस वीडियो के बनाते वक्त तो कोविड नाइन्टीन का कहर छाया हुआ था पूरी दुनिया में। तो देखिए ऑनलाइन टीचिंग यानी ऑनलाइन सिस्टम भी एक रिसोर्स की तरह काम कर रहा है, लोग उसको यूज़ कर रहे हैं। लेकिन सिर्फ इंटरनेट यानी कि इंटरनेट ज़रूरी है अगर आप ऑनलाइन जाना चाहते हैं, किसी से इंटरेक्ट करना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ इंटरनेट से काम चलेगा नहीं, डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स डेवलप करने पड़ेंगे। तो सिर्फ तकनीक से काम नहीं चलता, उसके लिए इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट भी करना पड़ता है। Do you think that resources are free gifts of nature? एक क्वेश्चन है, आपको लगता होगा कि नेचर में तो सारी चीज़ें ऐसी मिल जाती हैं, तो ये फ्री गिफ्ट्स ऑफ नेचर है।
क्वेश्चन भी पूछा जाता है इससे। As is assumed by many, तो कोई भी साधारण यही सोचेगा, किसी गांव वाले व्यक्ति से पूछिए, किसी बच्चे से पूछिए, किसी आम नागरिक से पूछिए, तो यही कहेगा भाई प्रकृति में तो सब कुछ फ्री है, सबके लिए अवेलेबल है। But they are not free gifts of nature. Resources are a function of human activities. Resources human activities का फंक्शन है, आपने मैथ में पढ़ा होगा। और उसी तरह से हम यहाँ समझेंगे कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ के जरिए ही नेचर में जो कुछ है वो रिसोर्स बनकर आता है। यानी human beings interact with the things available in nature to convert them into resource. यही लैंड थी, यही ज़मीन थी, लेकिन जब हम इस पर खेती करना नहीं जानते थे तो हमारे लिए रिसोर्सफुल नहीं थी। लेकिन जब इस पर हमने खेती करना सीखा तो खेती करना सीखा, और आज तो हम बहुत ही एडवांस्ड एग्रीकल्चर करते हैं। तो उसको रिसोर्स किसने बताया? ह्यूमन बींग्स ने, मानव ने। तो हम ये कह सकते हैं कि जितनी भी टेक्निक, जितने भी इंस्टीट्यूशंस, जो कुछ भी हमारे काम की चीज़ें हम यूज़ करते हैं, उन्हें कौन बनाता है? मैन बनाता है। इसका मतलब मैन तो बड़ा काम का चीज़ है। इसलिए human beings themselves are essential components of resource. इसलिए ह्यूमन बींग्स खुद भी रिसोर्स हैं। किसी भी रिसोर्स को डेवलप करने में ह्यूमन बींग्स की बहुत बड़ी भूमिका होती है। They transform material available in our environment. वो क्या करते हैं, जो भी मटेरियल हमारे एनवायरनमेंट में अवेलेबल होता है उसको ट्रांसफॉर्म करते हैं, रिसोर्स में कन्वर्ट कर देते हैं और फिर उनको खुद यूज़ करते हैं। These resources can be classified into following ways. तो देखिए जो resources क्लासिफिकेशन है वो तो हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल पार्ट में पढ़ेंगे, लेकिन हम यहाँ इसको डायग्राम को ज़रूर स्टडी कर लेते हैं कि resources can be divided into natural and human made. अब नेचुरल में भी रिन्यूएबल है और नॉन रिन्यूएबल है। तो देखिए रिन्यूएबल तो वो हो गए जो हमें अवेलेबल होते रहते हैं, उसमें भी बायोलॉजिकल हैं जो थोड़े टाइम पे तैयार होते रहते हैं। जैसे नेचुरल वेजिटेशन है, पेड़ काट दो, लगा दो, फिर तैयार हो जाएगा। वाइल्ड लाइफ है, किसी जानवर को मार दो या वो ख़त्म हो जाए तो भी उसी प्रकार के और जानवर हैं, तो वहाँ से उनकी प्रजातियाँ बढ़ती चली जाती हैं। और जो कंटिन्यूअस हमको बराबर अवेलेबल होते रहते हैं उन्हें कंटिन्यूअस ऑफ फ्लो resources कहते हैं। जैसे विंड है, वाटर है, बराबर हवा चलती रहती है, वाटर हमें मिलता रहता है, इनकी कंटिन्यूटी बनी रहती है और ये थोड़ा टाइम लेके तैयार होते हैं। बट इतना टाइम नहीं होता कि हम इन्हें नॉन रिन्यूएबल कह दें। और जो नॉन रिन्यूएबल हैं वो रिसाइकलेबल भी हैं, नॉन रिसाइकलेबल भी हैं। अब जैसे मेटल्स हैं, हम उन्हें रिसाइकिल कर सकते हैं। आयरन हो, कॉपर हो, उसको पिघलाकर दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। नॉन रिसाइकलेबल में फॉसिल फ्यूल्स हैं, वंस गॉन then gone. अगर कहीं पे हंड्रेड के जी आपको कोयला मिल रहा है और आपने निकाल के उसमें से पचास के जी यूज़ कर लिया तो पचास गया, ख़त्म हो गया, वो राख के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। It burns. Petrol है, अब पेट्रोल जो है आपने एक लीटर गाड़ी में भराया, आधा लीटर खर्च कर दिया तो गॉन, वो तो आपको उसका रेसिड्यू भी नज़र नहीं आया कहीं पे, धुआं बन के उड़ गया। तो इसलिए हमें नॉन रिन्यूएबल resources को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न रहने की ज़रूरत है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट की आवश्यकता है। ह्यूमन मेड में स्ट्रक्चर्स एंड इंस्टीट्यूशंस हैं जो मैंने आपको बताया था, और इसके अलावा कितनी क्वांटिटी कितनी क्वालिटी डेवलप करनी है, निकालनी है, क्या करना है, तमाम ये सब ह्यूमंस डिसाइड करते हैं।
तो ये ट्यूटोरियल पार्ट इसी के साथ खत्म होता है। एक बेसिक इंट्रोडक्शन था resources के लिए, क्लासिफिकेशन अगले पार्ट में। And please watch our note series videos also. Thank you for watching the video tutorial. See you in the next video. Till then, goodbye and take care.